हेलो मॉमीज विल्कम बैक टू माई चैनल अक्सर आपने दिखा होगा कि छोटे बच्चों की चेहरे पे लाग दाने हो जाते हैं और एज परेंट हम काफी परिशान हो जाते हैं लेकिन इसके लिए आपको चिंता करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है इसे बिल्कुल आसान तर जो भी बेड़्शिट में वह सोते हैं उसको साफ रखें बच्चों को गूद में लेने से पहले अपनी हाथों को अच्छे साफ कर लें साथ ही खास कर गर्मियों में बच्चों को कॉटन के ही कपड़े पहना है नेक्स्ट पॉइंट अब ब्रेस फीडिंग अगर आप अप धर्मियों में बच्चों को हाइडरेट रखना बहुत जरूरी होता है अगर आपका बैच्च छे माहिने से छोटा है तुए फिलां और अगर आपका बच्चे चेहरे को बार बार ना चुए ना ही बच्चे के चेहरे को आप चुए और ना ही बच्चे को चूने दे अगर बच्चे चेहरे पर बार बार हाथ लगाता है तो उनके ध्यान को भटकाने की कोशिश करें नेक्स्ट पॉइंट है बच्चे के लिए हमेशा अच्छे ब्रांट के प्रोड़क्ट ही इस्तमाल करें बच्चों के लिए आप ओईल यूज कर रहे हो क्रीम यूज कर रहे हो लोशन यूज कर रहे हो अब बच्चों के लिए जो भी यूज कर रहे हो बेबी प्रोड़क्ट करें और अच्छे ब्रांड करें नेक्स्ट पॉइंट है कि अपनी तरब से बच्चों के दाने पर कोई भी क्रीम ना लगाएं बच्चों के इसके बहुत संसिटिव होती है इसलिए उन्हें और प्रॉब्लम हो सकती है इसलिए हमेशा डॉक्तर से प्रिस्क्राइब क्रीम या नेक्स्ट पॉइंट है नारियल का तेल नारियल की तेल की तासी ठंडी होती है इस बच्चे के चहरे को साफ करकर इसलिए आप अच्छे तरीके से हलके हाथों से बच्चे के चहरे पर लगा के 15-20 मिनट के लिए रहने दे और उसके बद बच्चे के चहरे को साफ कर दें साथ यगर हो सके तो आप बच्चों के चेहरे पर एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ओईल का ही इस्तमाल करें नेक्स पॉइंट है जाइफल जाइफल भी बच्चों के लिए बहुत लाबडायक होता है आप जाइफल का पाउडर घिस कर उसका पाउडर बना ले और उसे दूद्स के साथ मिलाकर बच्चों के चेहरे पर लगाएं इससे भी बच्चों के दाने बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं लेकिन अगर आपने सारे उपाई कर लिए और बच्चों के दाने ठीक नहीं हो रहे हैं इन फैक्ट वो बढ़ते ही जा रहे हैं और बच्चों को इचिंग भी हो रही है साथ में बच्चा बहुत रो रहा है बहुत परिशान है तो एक बढ़ डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करे थैंक्यू मॉमी जगर वीडियो पसंद आयो तो लाइक करें कमेंट करें और भी मदर्स के शाथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि बच्चों से जुड़ी ममी से जुड़ी सभी वीडियोस आपको सबसे पहले मिलें